नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Mithun Rashi New Year 2022। 2022 के अंदर हम लोग ने प्रवेश कर लिया है। अभी मिथुन राशि जेमिनी बुध के घर की राशि चंद्र कुंडली से मून साइन से बात करेंगे। जितनी भी व्यक्ति पर्सन मिथुन राशि के, अगर बोलता नाम भी आपका मिथुन राशि से है तो वो भी आपको लागू पड़ेगा। 50% बोलता नाम काम करता है, 50% आपकी जन्म की राशि काम करती है। अगर दो नाम आपने रखे हैं तो आपके दो नाम चल रहे हैं तो आपको दोनों को ही मद्देनज़र रख के आगे चलना पड़ेगा। इसलिए बात करते हैं Mithun Rashi New Year 2022। संक्षिप्त में बात करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, जो है वो ही बोलेंगे, ज़्यादा लंबी चौड़ी खींच के करना मतलब नहीं है। यहाँ बात करेंगे राहु की। राहु ट्वेल्थ हाउस में आपका चल रहा है अभी, वो अप्रैल में चेंज होगा। थर्टी के आसपास राहु फोर्टीन फिफ्टीन से चेंज होगा अप्रैल में। थर्टी को शनि महाराज चेंज होंगे अप्रैल में, और गुरु महाराज होंगे वो भी फोर्टीन फिफ्टीन के आसपास अप्रैल की। तो ये तीन जो मेजर प्लैनेट्स हैं वो साल भर काम करते हैं कुंडली के अंदर। वो पहले बैकग्राउंड तैयार करते हैं, जैसे बड़े जो प्लैनेट्स हैं वो पूरी बाजी तैयार करते हैं, फिर जो छोटे प्लैनेट्स हैं सूर्य, बुध, शुक्र, मंगल, चंद्र, ये छोटे प्लैनेट्स मतलब छोटे टाइम रहने वाले, कम पीरियड रहने वाले, ये लंबे टाइम पीरियड रहने वाले हैं। तो जो पहले आके पूरी बाजी बनाना, ग्राउंड को तैयार करना, फिर वो उन लोगों को भेजा जाता है जो कम टाइम के लिए रहते हैं। जैसे छोटे टाइम के लिए सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, शुक्र, ये सब छोटे पीरियड के लिए हैं। तो वो आखिरी नतीजा तय करते हैं। वो जो ग्रहों की चाल है, जो अंजाम उनको देना है, वो फिर ये छोटे प्लैनेट्स बाजी बना के उसको आखिरी ओप देते हैं, रूप देते हैं। वैसे ये सब चीज़ें तैयार होती है। यहाँ हर अपने बात करेंगे 2022 में राहु महाराज आपके ट्वेल्थ हाउस से निकलकर यहाँ इलेवेंथ हाउस में आएँगे। ट्वेल्थ हाउस का राहु आपने देख लिया, आपको कितनी समस्या दे के रहा है, दे रहा है अभी भी, क्योंकि वो राहु जाता जाता भी वो समस्या दे के ही जाता है। तो अभी भी आप वो ही दायरे में है जब तक राहु नहीं निकलता। राहु निकलने के बाद भी दो तीन महीने उसकी असर रहती है। जैसे सांप चला जाता है लेकिन उसकी लकीरें छोड़ के जाता है, वैसे ही यहाँ आपको अभी भी डर माहौल में रहना ज़रूरी है। एकदम से फ्री आप नहीं हो जाएँगे, क्योंकि यहाँ राहु आपको सारे बदनामी दे के गया है, अपयश, बदनामी, कोर्ट कचहरी, पुलिस थाना, अस्पताल, इस टाइम आपको काफ़ी ये सब प्रॉब्लम फेस करने पड़े हैं आपको। यहाँ अभी जैसे राहु आएँगे तो वो आपके लिए लकी साबित होने वाले हैं। इलेवेंथ हाउस में राहु जब भी आते हैं, ग्यारहवें स्थान का राहु, वो भी मेष राशि का, यहाँ मंगल के घर का राहु काफ़ी बेहतरीन माना जाएगा। वो आपको बहुत सारी अचीवमेंट यहाँ देगा, आपको अनबिलीवेबल अनएक्सपेक्टेड काम आपके बना सकते हैं। ये राहु 18 साल में एक बार ये हाउस में आते हैं। अभी आप सोच लीजिए, जो राहु ने आपको ट्वेल्थ हाउस में खराब फल दिया है वो आपने फेस किया है, तो वो जब यहाँ इलेवेंथ में आएँगे तो वो आपको कितना बेहतरीन फल देंगे वो आप सोच नहीं सकते हैं। यहाँ राहु बहुत ही बेहतरीन गिने जाएँगे। जो बड़े लोग हैं, जिनका बड़ा काम है, बल्फ में काम है, क्वांटिटी का काम है, उन लोगों के लिए राहु बहुत बेहतरीन माना जाएगा। जो वायदे बाजार, जुआ, सैर सट्टे, बार, रेस्टोरेंट और कहीं फॉरेन करेंसी से जुड़े हुए लोग हैं, इनके लिए ये राहु बहुत ही अच्छा माना जाएगा। मिथुन राशि की बात करते हैं, यहाँ जेमिनी की बात करते हैं, चंद्र कुंडली की, तो ये जो भी बड़े काम है, जो हवाला दो नंबर के बोले जाते हैं, ये सब काम, वो काम उनको बहुत फलेंगे। अभी ये राहु उनको बेहतरीन फल देने वाला है। दूसरा यहाँ काम करेंगे आपके गुरु महाराज। गुरु यहाँ कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में आपके दसवें स्थान में आएँगे। दसवां स्थान में अपना गुरु महाराज एकदम से व्यक्ति पर्सन को बड़ी ऊंचाई दे देता है। गुरु यहाँ जब भी आते हैं, तेरह बारह साल में एक बार आते हैं ये हाउस के अंदर, वो भी मीन राशि के, खुद की राशि के गुरु, स्वग्रही जिसको बोला जाता है, ये गुरु आपको बहुत बढ़िया फल देंगे। मतलब आने वाला जो साल है वो आप बिलीव नहीं कर सकते, इतना अच्छा माना जाएगा मिथुन राशि वालों का। आपने जितने कष्ट, जितनी तकलीफें, जितने प्रॉब्लम आपने देखे हुए हैं, वो सब प्रॉब्लम का यहाँ समापन होने वाला है। आगे बेहतरीन लाइफ आपकी तैयार होने वाली है, इसलिए उठ जाइए, कमर कस के तैयार हो जाइए। सोच लीजिए, ये देखिए मैं आपको एक पोजीशन बताता हूँ। यहाँ शनि मकर में से कुंभ आएँगे, शनि खुद अपने घर में रहेंगे कुंभ राशि में, गुरु खुद अपने घर में रहेंगे मीन राशि में दसम स्थान में, और यहाँ राहु भी इलेवेंथ हाउस का राहु, जितने भी हाउस है सबसे ज़्यादा राहु यहाँ इलेवेंथ हाउस में फल देते हैं। थर्ड सिक्स्थ को भी आप साइड पे रख के इलेवेंथ का जो राहु है वो सबसे बेहतरीन माना गया है। इसलिए आप सोचिए, शनि यहाँ, गुरु खुद यहाँ रहेगा साल भर और राहु यहाँ रहेंगे, तो आप कितनी बड़ी अच्छी पोजीशन बना सकते हैं। ग्रहों की चाल आपकी फेवर में है। अगर दशा, अंतरदशा आपको सपोर्ट कर रही है तो गोचर आपको सपोर्ट करने के लिए पूरा तैयार है। आप तैयार हो जाइए, अपने वेपन्स उठा लीजिए। जितने भी आपको तकलीफ़ें, कष्ट जो आपने देखे हैं, जो सीखा है, तकलीफ़ें कष्ट सब सीखने के लिए होता है, वो सीखा है आपने। वो सीखने के बाद अभी आपको किस तरह से लाइफ में आगे बढ़ना है वो अभी आपको तय करना है। इसलिए बेहतरीन टाइम है मिथुन राशि वालों के लिए। आने वाला जो साल है, मतलब ये 2022 अप्रैल के बाद आपकी ज़िंदगी संवर सकती है, चेंज हो सकती है, बहुत सारे इक्वेशन आपके बदल सकते हैं लाइफ में। इसलिए तैयार हो जाइए, अपने वेपन्स, हथियार तैयार कर लीजिए, उसको फिर से साफ कर लीजिए, सुथरा कर लीजिए, क्योंकि टाइम आपका है। आप जो चाहोगे, आपके ड्रीम्स, गोल्स सब यहाँ सक्सेस होने वाले हैं, ट्रू होने वाले हैं। बेस्ट लक, आने वाला कल आपका है। ऐसे और के वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।